Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो गाइस मैं एक मैच कवर करने वाला हूँ जो कि खेला जाएगा एक घंटे अड़तालीस मिनट के बाद। चैंपियंस लीग का match Atlanta versus Real Madrid के बीच टॉप का मैच होने वाला है। रियल मैड्रिड के जीतने के चांस एट्टी परसेंट है और अटलांटा के twenty percent, but Atlanta team भी बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में मुझे दिखाई दी है। तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams. इसका ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि आपको ढूंढने में प्रॉब्लम ना आए। और ये है प्रीवियस मैचेस के स्क्रीनशॉट जिसमें कि अल्ट्रा विनिंग हुई है फ्रॉम मॉर्निंग। तो चलते दोस्तों आगे बात करूँ अगर मैं इस मैच की, तो मैच है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि अटलांटा वर्सेस रियल मैड्रिड में ऐसा रहता है कि दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है, बट रियल मैड्रिड के पास अगर तूफान प्लेयर हैं तो अटलांटा के पास भी कम नहीं है। तो बात करूंगा गोलकीपर की, यहाँ से लूँगा पहला प्लेयर पी गोलिनी। पी गोलिनी ने अभी तक जितने मैच खेले हैं चैंपियंस लीग में, वो अभी दो महीने पहले खेले थे। एक था नाइन दिसंबर को, एक ट्वेंटी सिक्स नवंबर को और एक फोर नवंबर को, मतलब कम से कम दो से तीन महीने पहले मान लो। तो पिछले मैच पे तो ये बहुत अच्छा चला था, मतलब देखा जाए तो अटलांटा के बहुत मैचेस हो चुके हैं उसके बाद भी, बट इन्होंने ए जी ए टीम को क्लीन शीट से हराया था। बट रियल मैड्रिड एक खतरनाक टीम है, क्योंकि रियल मैड्रिड के जितने प्लेयर्स हैं सारे नामी घामी, और आपको बता दूं बड़े बड़े players real real Madrid team में खेल चुके हैं। बात करूंगा गाइस डिफेंडर की, एस रैमस को यहाँ से लेने वाला हूँ। रैमस ने पिछले मैच के अंदर एम ओ बी जैसी टीम के आगे without any goal, without any assist sixty points दिए थे और इनकी क्लीन शीट भी लगी थी। आगे से बात करूँ एफ मैंडी की, तो एफ मैंडी भी बहुत अच्छी फॉर्म में है, लगातार हर मैच खेलता है, बट इसका ड्रीम टीम में अभी तक नाम नहीं आ रहा, बिकॉज क्या रहता है इनकी डिफेंडिंग से ज़्यादा मिडफील्डिंग और स्ट्रॉन्ग है, तो मिडफील्डर प्लेयर ज़्यादा जगह घेर रखे हैं। वरेन की बात करूँ तो आर वरेन भी यहाँ पे बहुत अच्छी फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि ये तीनों प्लेयर सबसे ज़्यादा मेन, और जैसे बोलते हैं ना चार डिफेंडर मेन होते हैं, तो ये तीन मेन है। आगे से बात करूँ मिडफील्डर की, यहाँ से लूँगा टी क्रूज़ को, तो टी क्रूज़ एक लेफ्ट हैंड साइड मिडफील्डर है, बट गोल करता ही करता है, मतलब अस्सी प्रतिशत गोल अपने मैच के अंदर अपनी मतलब टीम की तरफ से करेगा ही करेगा, इसलिए इसको काफ़ी लोग वाइस कैप्टन चुनते हैं क्योंकि इस पर भरोसा है। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, आर गोसेंस को लूँगा। आर गोसेंस ने अभी तक देखो लिवरपूल के सामने छब्बीस नवंबर के मैच में गोल किया था और उसके बाद भी बड़े बड़े गोल्स आराम से कर चुका है, मतलब इतने जो अलग अलग लीग्स होती हैं उसमें अच्छे खासे गोल करता है ये भी, तो गोसेंस फॉर्म में है। और आगे से बात करूँ मॉड्रिक की, एल मॉड्रिक या फिर आप ले सकते हो एल वेस्कुअस को, बट वेस्कुअस जो प्लेयर है ये पहले था डिफेंडर, ये मिडफील्डिंग पहले नहीं करता था, पहले ये डिफेंडर था, तो ये बंदा ड्यूल एक्सपीरियंस है, आप इसको जीएल में ट्राई कर सकते हो। बट मैं मॉड्रिक के साथ जाऊंगा क्योंकि देखो जिसका काम उसी को साजे, तो ये एक मिडफील्डर है, तो इसी को प्रॉपर जो एक मिडफील्डिंग करनी चाहिए वो यही कर पाएगा मॉड्रिक। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर किसका नाम है केसमेरो, तो गाइज बहुत अच्छा प्लेयर है, मतलब अनएक्सपेक्टेड गोल का बादशाह। देखो इसने ये बहुत कम चलता है, मतलब अगर ये चला तो सीधा एक से दो गोल करेगा, नहीं चला तो ये लिटरली फ्लॉप जाता है। तो ये रिस्की प्लेयर है, अनएक्सपेक्टेड प्लेइंग है और काफ़ी बार गोल्स भी कर चुका है अनदर लीग में। आगे से बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, डी ज़बाटा को यहाँ से लूँगा। ज़बाटा को छोड़ने की गलती मत करना, बहुत डेंजरस प्लेयर है ये ना, किसी भी टीम को गोल मारने की ताकत रखता है। बड़ी बात नहीं कि आज ये रियल मैड्रिड को एक ना एक गोल ज़रूर मारे। आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, के बेंजेमा, तो के बेंजेमा जैसा प्लेयर होगा ही नहीं। जैसे बड़े बड़े प्लेयर नहीं होते, लियोनल मेसी, रोनाल्डो हो गया, न्यूमर, तो उनमें बेंजेमा का नाम भी जल्दी आएगा, क्योंकि बेंजेमा को मतलब ऐसी प्लेइंग नहीं देखी जाती। एक एक मैच में दो दो तीन तीन गोल होना एक बहुत बड़ी बात है। आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा के Benzema and vice captain T Kroos. तो ये रही मेरी टीम गाइस। और एक प्लेयर मैंने आपको जो बताना था एज अ की प्लेयर जो कि मैंने अपनी टीम में चुना है वो है आर फ्रूलर, क्योंकि मैं फ्रूलर को इसलिए लास्ट में बता रहा हूँ। एक तो पहले बात फ्रूलर को आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि साढ़े आठ क्रेडिट के अंदर आपको बहुत अच्छे प्लेयर मिल जाएंगे। सेकंड बात ये कि ये player right hand side midfielder है, तो असिस्ट होने का चांस है अगर गोल हुआ तो। तो ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय, आपका दिन शुभ।